नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे। और अभी माही, नैन्सी, बाबू तीनों मेरे पास हैं। मानसी अभी नहीं आई है, गई थी भाई दूज पे ना, तो मानसी को नहीं ले आ पाई हूँ क्योंकि एक बाइक एक बाइक पे सारे नहीं आ पाते इसीलिए। तो शायद उसके पापा कल या फिर आज जाएं उसको बुलाने के लिए। और ये है मेरा हीरो, हीरो ए हीरो, थोड़ा सबसे बात कर लो हीरो। तो आ, माही नमस्ते कर लो।
नमस्ते, जय माता दी। हमारी मम्मी को आगे बढ़ाइए, आपको आगे बढ़ाइए।
तो देखिए बाबू वहाँ पहुँच गया है। नैन्सी क्या कर रही हो? नैन्सी कपड़ा अपना ढूंढ रही क्योंकि उनको नहाना है। अभी दस नहीं बजे हैं ना, नहाओ अभी ठंडी लग रही है ना, अभी ताज़ा पानी भर जाएगा तो फिर नहाना। तो खाना मैंने बना लिया है। आज मैंने खाने में बनाया है दाल चावल रोटी और अचार है भटोए का। तो अभी खाना बन गया है, मैं बैठी हूँ आराम से, आराम से क्या <laughs> धूप ले रही हूँ। आज कल से ही हमारे यहाँ जैसे बारिश जैसा मौसम बना है तो आज की धूप बहुत कम खिली है। दो तीन दिन पहले बहुत ज़्यादा धूप निकलती थी, लगने लगती थी बहुत ज़्यादा धूप, ऐसा लग रहा था कि नीचे चले। ए सोना देखो भैया जा रहे हैं उधर, देखो देखो कोई चीज़ पकड़े नहीं, इधर ले आओ मम्मा पास उसको। तो वही खाना बना के दाल चावल रोटी वगैरह सब रखी हूँ ना, तो ये बदमाश है, गैस के पास जाता है, पहले गैस का बटन निकालेगा।
मेरी मम्मा बगली अपनी मम्मा पर मेरी मम्मा बगली
आओ यहाँ आओ, अभी यहाँ आओ, अभी यहाँ आओ, जल्दी आओ, जल्दी आओ।
मेरी मम्मा मेरी मम्मा
ये आ रहा है हीरो, आ रहा है हीरो, आ रहा है हीरो, आ रहा है, ये आ गया
नीला गया।
मेरा भैया, ये है। सो जा भैया, सो जाओ, आ, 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 सो जा, सो जा बाबू, मैं अभी को नहीं लूंगी अपने सोना को। सो जा सोना। ओ, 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 कैसे देख रहा है। ओ, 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 ओ।
गुस्सा आ गया।
गुस्सा हो गया, आएगा मेरे ऊपर आएगा।
हाँ, गुस्सा हो गया। मेरी मम्मी है, तुम भागो भागो भागो
अ, अ, अ। क्या हुआ, क्या हुआ?
भागी भागोगी
तुमको हम नहीं लेंगे, तुम जाओ यहाँ से, जाओ यहाँ से तुम।
भागो।
अरे बाप रे, ये क्या कर रहा है तू बदमाश, <laughs> गिरा देगा मुझे।
अरे बाप रे, अरे बाप रे, तू तो दबा देगा, अरे बाप रे, दबा
हाय बाप रे, खड़ा हो, अच्छा खड़ा हो बदमाश, खड़ा हो।
बदमाश
भगा दिया सोना दीदी को। सोना दीदी को भगा दिया, बस शांति मिल गई। सोना को भगा के अब इनको शांति मिल गई। <laughs> इनके मम्मी के पास किसी को नहीं आने देंगे। तो अभी मैं हो चुकी हूँ फ्री और यहाँ पे नैन्सी को देखिए <laughs> कहाँ चढ़ी है। पुराने वाले छत पे चढ़ी है। मतलब पहले के जो घर हुआ करते थे कच्चे मकान ना, उस छत पे चढ़ी है। ये हमारा कच्चा मकान है जो अभी गिरा हुआ है, बारिश से ही ये लटका हुआ था। मतलब कब से ये गिरने वाला था, गिरने वाला था, अब जाके ये कहीं गिर गया है। और इसके ऊपर के जो कपड़े उतारे जा रहे हैं ना, अभी ये बहुत कम मिल रहे हैं, बहुत कम जगहों पे मिला जा रहा है, क्योंकि अब सब लोग पक्के मकान बनवाते हैं, कच्चा मकान कोई बनवाता है नहीं। तो ये जो हमारे यहाँ तो इसे खपड़ा ही बोलते हैं, पता नहीं क्या बोलते हैं, मुझे नहीं पता। <laughs> मुझे जो पता है वही बोल दे रही हूँ। तो इसे ना खपड़ा बोलते हैं। हमारे यहाँ ये बहुत कम मिलता है। जो पुराने घर है ना लोगों के, जो गिरते हैं ना, वहीं किसी किसी घर में ये मिलेंगे आपको, वरना कहीं नहीं मिलेंगे, क्योंकि एकदम से ये जैसे खो सी गई है। पहले हम लोगों के बचपन में क्या था ना, हमारे गांव में हमारे बचपन में ये बनता था, खपड़े मिट्टी के आ, मिट्टी का गिलास, उसे क्या बोलते थे, मुझे मिट्टी का प्याला मिलता था, जिसमें जब हम बचपन में छोटे थे ना तो क्या मिलता था उसमें दही, दूध लपसी, कहीं दूध लपसी मिलती थी, कहीं दही मिलती थी, दही चीनी। जब हम दावत जाते थे, कहीं भी न्योता जाते थे ना तो मिलता था ना, करई बोलते थे हम लोग, जो गिलास मिलता था ना करई, उसकी कितनी सौंधी सौंधी सी खुशबू आती थी ना, बहुत अच्छा। सच में इतना अच्छा लग रहा है मुझे अभी वो बातें करते हुए इतनी अच्छी लग रही है इसकी। काश वो दिन, काश वो दिन कोई लौटा दे। कितना अच्छा लगता था मिट्टी के गिलास में पानी पीना, मिट्टी के गिलास में दही चीनी खाना, दूध लस्सी पीना। अभी तो शौक़ में लोग कभी पीते हैं ना, जैसे कहीं हम जाते हैं तो क्या मिलते हैं, मुझे उसका नाम नहीं याद आ रहा है, क्या दही का होता है जो <laughs> उसका नाम ही मुझे नहीं याद आ रहा है। शौक़ में लोग पीते हैं ना, जो दुकानों पे मिलता है लस्सी, लस्सी को ना शौक़ में लोग दुकानों में पीते हैं ना, तो बस वही हाल है कि यही ये ऐसी चीज़ें हैं ना जिन्हें मैं कैद कर रही हूँ और हमेशा के लिए देखूँगी। कभी ऐसा समय आ जाएगा ना कि ये हमें देखने को भी नहीं मिलेगा कभी। क्या हुआ, क्या हुआ, क्या हुआ बताओ। देखिए इसको, देखिए कैसे ये बोतल का ढक्कन खोल के उधर तेल गिरा दिया है और इसका ढक्कन में बंद कर दी हूँ तो रो रहा है कि इसका ढक्कन मैं फिर से खोल दूँ, और ये गिरा है, इसको खोल दूँ, खोल दूँ, ये देखो खोल दे रही हूँ। देखिए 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 इसका ढक्कन मैंने खोल दिया, अब क्या करेगा देखिए, ये देखिए ढक्कन को मुंह में भर रहा है। इधर दिखाओ, और ये बाप रे मुंह के अंदर चला जाएगा। देखिए कैसे शांत हो गया ना, एक मिनट भी सेकंड भी नहीं लगे इसको चुप होते हुए। निकालो मुंह से निकालो।
बाबू की शैतानियाँ तो आप सभी ने देख ही ली। वैसे कोई कोई कभी कभी शैतानियाँ उनकी होती है जो मैं आप सभी के साथ शेयर करती हूँ। हालाँकि बहुत शैतान होते जा रहे। अभी ना उनसे बोलो कि माही आ जाओ, तुमको पैसा दे रहे हैं, जाओ दुकान चले जाओ बेटा, तो अपना क्या करेगा, तुरंत ही हाथ फैलाएगा, तुरंत। कभी मैं <laughs> दिखाऊँगी वीडियो में आप सभी को, ऐसा बोलते ही तुरंत हाथ फैलाएगा कि कोई उसे पैसा दे दे और जाए दुकान। दुकान से क्या लाएगा, ओएस खाएगा या फिर चिप्स खाएगा। तीखी चीज़ें इसको बहुत पसंद है। जब घर में जो नमकीन है ना वो भी मैं खिला देती हूँ। हालांकि अभी इनके दांत तो छः ही हैं तो उसको फोड़ नहीं पाते हैं। जैसे ओएस है ना तो उसको ऐसे ये जीभ से दबा के खा लेते हैं, लेकिन नमकीन जो है ना उसको ये खड़ा ही निगल जाते हैं। तो ये बतासे हैं, इनमें चींटियाँ पड़ गई थी तो मैंने इनको धूप में डाला था, बच्चे थे नहीं तो अभी ये सब आ गई हैं तो ख़त्म कर डालेंगी, कोई खाने वाला था नहीं इसको, मैं खाती नहीं हूँ बतासे वगैरह। तो बच्चों को तो आप सभी जानते हैं, हम भी बचपन में ऐसे ही करते थे। मम्मी लोग जब कुछ भी घर में रख दिया करती थी तो वो हमसे बच नहीं पाता था। <laughs> हमसे बच ही नहीं पाता था। कुछ भी हो, लाई गट्टा बतासे, कुछ भी, हम इतनी चावल वगैरह, इतना जो चावल उबाल करके जिसकी लाई बनवाई जाती है ना, ये सारे तो हम अपने दांत से फोड़ के खा जाया करते थे। तो अभी अभी देखिए मैं क्या कर रही हूँ, ये मैंने पानी उबालने के लिए रखा था और बाबू को है मुझे नहलाना, क्योंकि अभी मैं उसको गर्म पानी से नहला रही हूँ, शुरू कर दी हूँ। हम सब तो ऐसे ही बच्चे बाकी सब ऐसे नहा लेते हैं। ये ना बहुत शरारती है, अगर बम्बा के पास या फिर आ, पानी के ड्रम के पास इनको खड़ा कर दो तो हाथों से खूब छप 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 करेंगे। अगर जब नहलाऊंगी तो रोना शुरू कर देंगे। तो वैसे तो ताज़ा पानी से नहलाती थी बाबू को, अभी मैं वो भी बंद कर दी हूँ क्योंकि इनको कोल्ड हो गया है। मैं पानी गर्म करके नहलाने लगी हूँ उनको। बच्चा है ना छोटा था तो मस्ती करने में इनको पता नहीं चलता कि मैं क्या करती हूँ। जब नहलाती हूँ तो इनको पता चल जाता है कि मम्मी मुझे नहलाने लग गई है। अभी देख <laughs> मेरे पीछे पीछे कहाँ पहुँच गया है बदमाश, इतना खतरनाक है <laughs> क्या बताऊँ इसको। मुझे ना पूरा दिन थका देता है इसको लेके सीढ़ी से आना जाना आना जाना, मतलब पूरा दिन दो चार बार हो तो कोई बात नहीं, पूरा दिन खता। ये कोई भी चीज़ देखेगा ना तो बस उधर ही उंगली दिखाएगा कि इसको उधर ही लेके जाओ। इस तरीके में मुझे और ज़्यादा इसने परेशान कर दिया है। तो अभी देखिए ये है शाम के बज गए होंगे पाँच, नहीं पाँच नहीं, चार या साढ़े तीन, ऐसे ही समय है, चाय बनाने का समय है। तो चाय बना के मैं दे रही थी भैया लोगों को, जो काम करते हैं ना, तो चीनी, चाय पत्ती और मंगवानी है क्योंकि ये सारी चीज़ें अभी बहुत ख़त्म हो रही है। चाय बनती है ना तीन चार बार दिन में देने के लिए सबको, तो अभी चीनी चाय पत्ती ये सारी चीज़ें मुझे मंगवानी है फिर से। तो दोस्तों अभी बज गए हैं शाम के पाँच, पाँच बज गए हैं और ब्लॉग ख़त्म करने का समय आ गया है। कभी कभी मेरा ब्लॉग छोटा जाता है तो दस मिनट से अगर कम होता है तो आप सभी के कमेंट भर भर के आने लगते हैं।
आ, दीदी हम तो आपसे कहते हैं कि आप ब्लॉग बड़ा बनाइए और आप छोटा करती जा रही हैं, ब्लॉग को छोटा करती जा रही है, तो कभी-कभी नहीं हो पाता है ना समय की वजह से, या फिर कभी-कभी ऐसा होता है कि ब्लॉग नहीं कर पाती हूँ, छोटा ब्लॉग है तो चलो छोटा ही आज शेयर कर देती हूँ। तो उस दिन आप सभी के कमेंट आने लगते हैं, सच में मुझे अच्छा भी लगता है और हंसी भी आती है कि मतलब इतना अच्छा लगता है मेरा वो जो होता है ना, आप लोग बोलते हैं दीदी हम ना आपसे शिकायत करते हैं आप बड़ा ब्लॉग बनाइए, छोटा कर देती है आप, तो मुझे अच्छा लगता है, मैं हंसने भी लगती हूँ और अगले दिन ध्यान रखती हूँ कि आज का ब्लॉग दस मिनट का तो होना ही चाहिए। तो आज का ब्लॉग मैं दस मिनट का करूँगी नहीं तो फिर से आप सभी की शिकायत भर भर के आने लग जाएंगी। तो आज के ब्लॉग को ख़त्म कीजिए, बातें मैंने बहुत सारी कर दी है। मिलती हूँ आप सभी को कल के ब्लॉग में। Thank you, bye bye.